तो यह Minecraft आखिर क्या चीज है वीडियो स्टाट करने से पहले मैं यह बताना चाहूंगा कि मैं खुद पिछले चार से पाथ साल से Minecraft के रहा हूँ तो वीडियो स्टाट करते हूँ Minecraft की इनिशल रिलीज डेट है 17 में 2009 और 2011 में officially Mojang इस कमपनी ने रिलीज किया आज तक इसके करीब 180 मिलियन मतलग 18 करोड कॉपी बेची गई है जिसके कारण यह इस दुनिया का सबसे ज़्यादा बेचा गया और सबसे ज़्यादा खेला गया गेम है यह गेम कई तरह से खेला जा सकता है इसके मेंली चार टाइप्स अविलिबल है जावा एडिशन जो की विंडोज, Mac OS और Linux इन ओपरेटिंग सिस्टिम्स पे चलता है बेड्रॉक एडिशन जो की Android, iOS, Windows 10, Windows 10 Mobile, Xbox, Nintendo Switch, PlayStation, Samsung Gear VR, Fire OS और Amazon Fire TV OS इन पे चलता है एडिशन एडिशन जो की Windows, Mac OS और iOS पे चलता है और आखिर में Minecraft और जो की नया है जो Android और iOS पे चलता है तो Minecraft ये एक Sandbox Game है, Sandbox Games वो Games होते हैं जिनमें आप अपने मन से कुछ भी कर सकते हैं उस गेम की अपनी दुनिया में और आपको कोई Rules मतलब की नियम नहीं दिये जाते तो हम समझ लेते हैं कि आपने ये गेम अपने कॉम्पिटर पे ओपन कर दिया तो पहले आपको टाइटल स्क्रीन दिखाई देगे इसमें आपको सिंगल प्लेयर, मल्टि प्लेयर, माइनक्राफ्ट ट्रेंड्स ये मेन ओप्शन दिखाई देंगे बाके के ओप्शन गेम के सेटिंग्स और भाषा मत्वकी लाइंग्वेज सिलेक्ट करने में कामायत आते हैं तो सिंगल प्लेयर मोड में जाने पर आप अपने खुद के प्राइवेट वर्ल्ड बना कर उनमें खेल सकते हैं इसमें भी तीन प्राकार के गेम मोड आते हैं क्रियेटिव सर्वाइवल और हार्ड कूर क्रियेटिव मोड में आप गेम के किसी भी ब्लॉक को इस्तमाल करके कुछ भी कर सकते हैं कभी आपने अपना खुद का शहर खुद की बिल्डिंग्स बनाने के बारे में सोचा हैं तो आप यह सब अपने मन से इस क्रियेटिव मोड में बना सकते हैं सर्वाइवल मोड में माइंक्राफ्ट के कुछ नियमों के आधार पर सब चलता है जैसे इसमें आपको कुछ से सारे एलिमेंट्स सारी चीजे खोज कर उनसे नई चीजे बनानी पड़ती है और रात होने पर अलग-अलग मॉब्स जैसे जॉम्बी स्केलिटन्स और क्रीपर ट्यार होने शुरी हो जाते हैं इनसे पचने के लिए हम बैड बना कर सो कर रात को स्किप्ट कर सकते हैं जिससे कि हम सीधे रात को सो कर सुबह उठ जाएंगे और मॉब्स ये सुबह की धूक में अपने आप जाने लगते हैं जिससे कि हम उनसे बच सकते हैं मैं सर्वाइव है और जिससे हमारे हार्ट कम होने लगते हैं तो हार्ट कूर मोड में जो हार्ट अगर कम होने लगे तो यह आसानी से रिजनरेट मतलब की फिर से बढ़ने नहीं लगते इसके बारे में भी में अगलक से वीडियो बना दूंगा Minecraft में Main League, तीन तरह के वर्ल्ड होते हैं, एक हमारा Overworld, मतलब की Normal World, जिसमें आप पहले Spawn होते हैं, दूसरा होता है Nether World, जिसमें Nether Fortress रहती है, और तीसरा होता है End World, जिसमें देता है Ender Dragon, Nether World और End World में जाने के लिए, आपको Portals Available होते हैं, जिनको आप खुद बनाकर उसमें जा सकते हैं, End World में जाने पर आपको Ender Dragon लेगा, जिसे हराने पर Game End हो जाएगा, पर ये गेम भापे End नहीं होता, आप जैसे पहले खेल रहे थे, वैसे ही Overworld में गेम को Continue कर सकते हैं, तो ये सिंगल प्लेयर मोड की बात, अब जाते हैं, मल्टि प्लेयर मोड में, मल्टि प्लेयर मोड में आपको दिखाई देखें, बहुत सारे Servers, जिनको आप अक्सेस करके, अलग-अलग Online Servers पे खेल सकते हैं, और Online, जैसे अलग-अलग गेम्स हैं, जैसे की, PUBG, Fortnite, जिसमें आप अल नने बनाये रहेते हैं, और इनमें, नर्मल माइनक्राफ्ट से बहुत सारे ज़्याधा, फीचर रहेते हैं, बेसिकली, ये गेम आप बहुत तरह से कस्टमाईज कर सकते हैं, जिसके कारंड गेम का लूप चेंज हो सकता है, और आप अपने खुद के चारिक्टर को भी बना सकते हैं और इसी बहुत सारी चीजें कर सकते हैं इसके कारण ही ये गेम इतना पॉपिलर हुआ है अगर आपको ये गेम डाउनलोड करना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ये करीब करीब दो हजार रुपए में एविलेबल है विंडोज एडिशन के लिए अगर आपको जानना है कि ये गेम ठीक से कैसे डाउनलोड की जाती है या फिर इसे कैसे खरीदे तो फिर मुझे आप कमेंट सिक्षन में बता दीजिए मैं आपको इस पे दूसरा एक वीडियो बता दूंग और इस वीडियो को लाइक कीजिए तो थैंक यू आपके अगर कोई सवाल हो तो वो कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं मैं हर एक सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा